नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, बहुत से लोगों के द्वारा यह पूछा जाता है कि इंद्र शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो आज हम इस वीडियो में इंद्र शब्द के अर्थ या इंद्र शब्द के मतलब के बारे में बात करेंगे। हम जानेंगे कि इंद्र कौन है और इंद्र शब्द का अर्थ या मतलब क्या है। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इंद्र शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो दोस्तों, हिंदू धर्म का एक ऐसा देव जो स्वर्ग में रहता है और स्वर्ग का राजा कहा जाता है, साथ ही वर्षा कराने वाला देव यही होता है। इन्हें इंद्र देव के नाम से जाना जाता है। इनका मुख बहुत ही सुंदर है और बलशाली होने के साथ साथ ज्ञानी भी होती है। ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है जिसमें इंद्र का वर्णन बहुत ही अच्छी तरह से देखने को मिलता है। साथ ही देवराज इंद्र को ऋग्वेद का एक महत्वपूर्ण देव के रूप में जाना जाता है। इसमें बताया जाता है कि जब भी कभी वर्षा होती है उसे करने वाला देव इंद्र ही होता है। बहुत भयानक वर्षा होने का अर्थ इंद्र के प्रकोप का इस वेद में बताया गया। वज्र के बारे में बताया जाता है कि इंद्र का यह एक आयुध है जो उसका बहुत ही प्रिय है, जिसके कारण से ही इन्हें वज्रपात के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, इंद्र शब्द के अर्थ को कुछ इस तरह से समझाया जा सकता है। आकाश में रहने वाला एक देवता जो वर्षा कराने का काम करता है, वायुमंडल का देव जो संपूर्ण वायुमंडल में वास करता हो, बादलों में रहने वाला देव जो वर्षा भी कराता है, आकाश मंडल का एक ऐसा देव जो आकाश पर राज करता है, वर्षा होना एक ऐसा राजा जो स्वर्ग में रहा हो और स्वर्ग के देवी देवताओं में सबसे बड़ा हो, स्वर्ग पर राज करने वाला एक प्रकार का सबसे बड़ा देव। तो इस तरह से दोस्तों इंद्र शब्द का अर्थ या मतलब होता है। इसके अलावा दोस्तों इंद्र शब्द के वाक्य में प्रयोग भी कर लेते हैं जो कुछ इस तरह से हैं। नंबर वन, अब तो देवेंद्र को याद करना ही होगा, कितना समय बीत गया मगर वर्षा न हुई। नंबर टू, इंद्र के प्रकोप के कारण से इतनी अधिक भयानक वर्षा हुई कि पूरा का पूरा वृंदावन डूबने को तैयार था, तो कृष्ण जी ने लोगों की जान बचाई। नंबर थ्री, इंद्र के प्रकोप से लोगों को बचाने के लिए भगवान कृष्ण जी ने अपनी सबसे छोटी उंगली पर विशाल पर्वत को उठा लिया। तो इस तरह से दोस्तों इंद्र शब्द का अर्थ होता है और इंद्र शब्द का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। अगर दोस्तों वीडियो जरा से भी अच्छा लगा हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो समय समय पर प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबा दें। अंत में कमेंट में बताएं कि आप किस शब्द के अर्थ के बारे में जानना चाहते हैं, हम उस पर एक अलग से और अच्छा सा वीडियो बनाएंगे।